वीडियो गुरु एप्लीकेशन के माध्यम से आप अपने YouTube video को कैसे एडिटिंग करें, तो आज के वीडियो में मैं आपको वीडियो गुरु एप्लीकेशन का पूरा इंटरफेस आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो आप प्ले स्टोर पर जाकर वीडियो गुरु के नाम की एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद में ऐसा इंटरफेस आएगा। उसके बाद में यहाँ पर आपके सामने जो बाय करने का ऑप्शन आएगा तो बाय भी कर सकते हैं। उसके बाद में आपको क्या करना पड़ेगा, न्यू प्रोजेक्ट पर जाना है। पहले आप सेटिंग पहले सेटिंग में जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद में यहाँ पर सेटिंग सारी देख सकते हैं। उसके बाद बैक आना है, न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना। यहाँ से आपको फ़ोटो या वीडियो या कोई भी आपको प्रोजेक्ट लेना है तो आपको जैसे कि एग्जांपल के तौर पर मैं सेलेक्ट करके बताता हूँ। वीडियो लेना है तो वीडियो को सेलेक्ट करें, फ़ोटो लेना है तो फ़ोटो लेने। तो यहाँ पर मैं अभी एग्जांपल के तौर पर एक फ़ोटो यानी सेलेक्ट करूँगा और फ़ोटो के उसके बाद में इस टाइमलाइन को यानी थोड़ा सा आगे लेके जाऊँगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर प्ले हेड को स्टार्ट में जाने के बाद में आपको यहाँ पर ऑप्शन आता है पाइप का, ठीक है। तो पाइप पर क्लिक करना है और यहाँ से पाइप पर क्लिक करने के बाद में कोई भी अपने गैलरी में से कोई भी वीडियो क्लिप लेनी है। तो यहाँ पर मैंने एग्जांपल के तौर पे एक वीडियो क्लिप ले ली है। उसके बाद में इस वीडियो क्लिप को यहाँ पर कहीं पर भी फिट कर लेंगे। उसके बाद में क्रोमा पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर सर्कल को सेलेक्ट करेंगे तो ये क्रोमा हट जाएगा, ठीक है। उसके बाद में इसको कहीं पर भी इसको यानी सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद में ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। उसके बाद में एक एक करके मैं आपको बारीकी से समझाऊंगा, ठीक है। अब आपको क्या करना पड़ेगा, दूसरी क्लिप और भी ऐड करनी है तो दूसरी क्लिप भी आपको पाइप पर क्लिक करके ऐड करनी है, ठीक है। उसके बाद में क्रोमा पर क्लिक करके इसका क्रोमा हटाना है, ठीक है। अगर अगर ठीक से अगर क्रोमा नहीं हटता है तो आपको यहाँ से सेटिंग करनी है थोड़ी सी, उसके बाद में हट जाएगा। उसके बाद में इसको भी कहीं पर भी लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में ये दो क्लिप जैसे मैंने ऐड कर ली। उसके बाद में तीसरी क्लिप ऐड करना है तो आपको वापस पाइप पर जाना है और पाइप पर जाने के बाद में एक क्लिप को ऐड करेंगे यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद में इसका भी क्रोमा हटाएंगे तो क्रोमा पर क्लिक करेंगे और इसका सर्कल को सेलेक्ट करेंगे और ओके करेंगे तो ये हट जाएगा और इसका भी सेटिंग करेंगे, ठीक है। तो ये ग्रीन, इसका ग्रीन पार्ट एकदम क्लीन हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर इसको यानी फिट करेंगे। उसके बाद में अगर एक्स्ट्रा पार्ट है तो उसको भी ट्रिम करेंगे, ठीक है। तो स्प्लिट का यहाँ पर ऑप्शन आएगा तो स्प्लिट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर स्प्लिट भी कर सकते हैं या ट्रिम भी कर सकते हैं, जो भी करना है तो आप कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। उसके बाद में और भी पार्ट्स यानी इसको पकड़ के थोड़ा सा इसके बराबर कर लेंगे, ठीक है, ठीक है। उसके बाद में आपको क्या करना पड़ेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। उसके बाद में कलर पर क्लिक करेंगे, यहाँ से कोई भी इसका बैकग्राउंड कलर ले सकते हैं, ठीक है ना। बैकग्राउंड कलर लेने के बाद में यहाँ पर टेक्स्ट भी हम लिख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं video editing लिखूँगा तो यहाँ पर video editing जैसे मैं लिखूँगा। उसके बाद में इसका कलर चेंज करेंगे, इसका फॉन्ट चेंज करेंगे, ठीक है। फॉन्ट चेंज करने के बाद में यहाँ से उसका शैडो शैडो भी एनेबल कर सकते हैं, मास्क भी एनेबल कर सकते हैं। यहाँ से सारी की सारी सेटिंग आप कर सकते हैं, जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे वैसे आप भी कर सकते हो। उसके बाद में जैसे कि अच्छा सा यानी टेक्स्ट आपने लिख दिया, उसके बाद में कहीं पर भी इसको सेट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं फटाफट से सब सेटिंग करके आपको बता रहा हूँ। तो ऐसे कैसे आप भी सेटिंग कर सकते हैं। अब यहाँ पर ये टेक्स्ट को मैंने यहाँ पर लगा दिया, देखिए, ठीक है। उसके बाद में इसमें एनिमेशन भी लगा सकते हैं। देखिए तो यहाँ पर बहुत सारे एनिमेशन आपके सामने आते हैं, तो आपको जो उचित लगे उसमें से एनिमेशन आप लगा सकते हो, ठीक है। उसके बाद में आउट एनिमेशन भी आप यहाँ से लगा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से सेटिंग करके आप लगा सकते हो। इसके अलावा और भी मैं आपको बताऊँगा, यानी इसके अलावा आप यहाँ पर अपनी वॉइस भी डाल सकते हो और यहाँ पर म्यूजिक भी डाल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से देखिए यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आते हैं म्यूजिक का, वॉइस का, तो आप रिकॉर्ड करके भी डाल सकते हो। और यहाँ पर इस वीडियो गुरु एप्लीकेशन के अंदर से भी आप म्यूजिक को यहाँ पर सेलेक्ट करके यूज़ कर सकते हो, ठीक है ना। यहाँ पर बहुत सारे, और यहाँ पर आप वॉइस चेंज भी कर सकते हो, जैसे बच्चे की आवाज़, गर्ल्स की आवाज़ यहाँ से चेंज कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा और भी मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ से अपनी वॉइस को रिकॉर्ड करके भी कर सकते हो। और यहाँ पर देखिए यानी बॉयज़ की, गर्ल्स की, यहाँ पर, ठीक है ना। तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आते हैं, तो यहाँ से आप वॉइस को चेंज भी कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा और भी मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ से आप स्टिकर पर क्लिक करके इमोजी भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आपके अगर गैलरी में कोई भी आ, आपने कुछ स्टिकर बनाए हुए तो वो भी ऐड कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ से आप एनिमेशन भी लगा सकते हो, फिल्टर भी लगा सकते हो, ठीक है। जो भी आपको ट्रांजिशन इफेक्ट लगाने हैं तो यहाँ से आप सेलेक्ट करके लगा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अलग अलग प्रकार के एनिमेशन यानी ट्रांजिशन इफेक्ट आ रहे हैं, तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर करके एक एक चेक करके आने आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। जहाँ पर आपको वाटरमार्क दिख रहा है वो पेड वर्जन है, उसको आपको बाई करना पड़ेगा, ठीक है ना। जो जो फ्री वाले हैं वो आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो देखिए कितने अच्छे अच्छे यानी एनिमेशंस आ रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा इफेक्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने ढेर सारे इफेक्ट आएंगे, तो इसमें से भी आप सेलेक्ट करके देख सकते हैं, ठीक है ना। आपको जो उचित लगे वो यूज़ कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर कलर ग्रेडिंग्स कर सकते हैं यहाँ से चेक करके, ठीक है ना। बहुत सारे यहाँ पर ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट यहाँ से सेट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से अगर क्रॉपिंग करना चाहते हो तो भी कर सकते हो, सोलह बाई नाइन के एस्पेक्ट रेशियो में भी कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से ब्लर भी आप कर सकते हैं, देखिए ब्लर के ऑप्शन भी आपको दिए गए हैं, तो यहाँ से कोई भी ब्लर आप सेलेक्ट करके यानी कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे मैं लास्ट वाला सेलेक्ट करूँगा तो यहाँ पर ब्लर पार्ट्स हमको करना है, जितना ब्लर कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर सोशल मीडिया एनिमेशंस भी लगा सकते हो, जैसे मैं ग्रीन स्क्रीन सब्सक्राइब बटन लगाऊंगा और उसके बाद मैं क्रोमा पर क्लिक करके इसका भी क्रोमा हटा दूंगा, तो यहाँ पर ये क्रोमा हट जाएगा। फिर उसको कहीं पर भी लगा सकते हैं, जैसे ये देखिए सब्सक्राइब वाला, ठीक है। इसके अलावा और भी यहाँ पर एनिमेशन ऐड कर सकते हैं पाइप पर क्लिक करके, और क्रोमा यहाँ का क्रोमा भी इसका हटा सकते हैं, फिर इसको कहीं पर भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए लाइक बटन लगा दिया, ठीक है।
इसके अलावा ये सारे के सारे प्रोजेक्ट यानी कंप्लीट होते हैं तो उसके बाद में आप एक्सपोर्ट पर जाएंगे, यहाँ पर रिजोल्यूशन, फ्रेम रेट ये अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेल सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, मेरे चैनल पर पहली बार है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना।